नमस्कार दोस्तों मैं अंकुर उपाध्या है स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसिस में दोस्तों बात करूँगा टाटा पावर के शेर के बारे में इस स्टॉक पे मैं काफी रिकमेंडेशन दे चुका हूँ आपको इन दिनों से मेरी बायकॉल चल रही है स्टॉक पे अराउंड 228 के लेवल से जहां पे मेरा पहला टार्गेट 240 का था एन सेगंड 245 के हैं फर्स टार्गेट तो मीट हो चुके हैं स्टॉक में बट अभी कही न गई टाटा पावर में उतनी बड़ी तेजी आई नहीं है जितनी मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ स्टॉक 238 के लेवल से आज आपको क्लोजिंग देता हुआ दिखा है स्टॉक का चार्ट पैटर्न अभी भी बहुत स्ट्रॉंग शो कर रहा है जहां पे आपके लिए गिरावट बहुत चोटी दिख रही है बट देखे पूरी मार्के काफी अच्छी तेजी देखने को मिली है अब टाटा पावर के शियर के बारे में बात करें दोस्तों तो सबसे पहले आपको मैं स्टॉक के बारे में बता दू यह कंपनी लगबग 76,000 क्रोड के मार्केट के साथ काम कर रही है एंड कंपनी आज के सेशन में स्टॉक का प्र स्टॉक में आपकी कैसे होनी चाहिए पोजिशन इसके बारे में बात करूंगा लेकिन उससे पहले जारा निफ्टी का हाल देखते हैं तो 17,956 हरे निशान में बंद होने में हम लोग सफल रही है जहां पर 40 पॉइंट की कमजोरी के साथ खुले रिकवर हुए उसके बाद फिर गरे 80 पॉइंट तक गरे मैंने वीडियो शूट भी करी थी जब मैंने आपसे काता है यह बाइंग अपॉर्चुनिटी है और मार्केट में बहुत स्ट्रेंट है हर गिरावट खरीदने का मौका है और यहां पे जो बायर्स हैं वह बहुत ही जादा इस टाइम मतलब ए चास हजार के पास पहुचा लेकिन दुबारा साथ हजार पे तो इन्वेस्टमेंट करते रहिए एंड बने रहिए अपनी पोर्टफोलियो के साथ बस मैं यही कहूंगा अभी बात करते हैं टाटा पावर के शेयर में अगर आपके पास पोजिशन है तो कैसे आपको मेंटे 3% की डिलिवरी परसेंटेज ती जो की ठीक है जाद अच्छी नहीं है पांच दिन की डिलिवरी परसेंटेज लगबग 38% की दिख रही है मुझे इस स्टॉक में दोस्तों अभी भी मुझे लगता है कि 245 to 242 रुपीस तक के लेवल से आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी द तीन बार गूमा सेम टू सेम जुबली फूड की तरह जैसे जुबली एंट फूडवक्स लगबग 600 के लेवल से तीन बार दो बार यूटन मार गया था वैसे ये स्टॉक भी लगबग 3 टाइम्स अटेम्ट कर चुका है बट इसमें यूटन छोटा ही आया उसमें बहुत ब पीस का होगा जितनी आपको उसके पास मिले खरीदिये क्लोजिंग बिसिस का एसल रखे 228 पे अपनी पोजिशन को मेंटेन करिया आपके लिए टारगेट जो होंगे 242-245 के होंगे अब जिनके पास है उन्हें क्या करना चाहिए दोस्तों अपनी पोजिशन को मेंटेन करता है उसके बाद हम रिव्यू करके अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट परपस के लिए तो दुस्तों इन्वेस्टमेंट के लिए यह स्टॉक काफी जादा शानदार है जैसा कि मैं इस स्टॉक को देख पा रहा हूं इस स्टॉक ने अभी हाली में अनौन्स कराए कि हम आगले 5 साल में लगबग लगबग 75,000 करोड का केपेक्स करेंगे यानि कम्पनी लगबग 75,000 करोड का 750,000,000,000 रुपीज का केपेक्स करने वाल्य है तो ये बहुत бड़ा केपेक्स प्लान और जितना market cap है उतना ही केपेक्स प्लान है कम्पनी का जिस मैंसे FY23 यहनी current with reverse में company 14,000 क्रोड का केपेक्स कर रही है जिस 14,000 क्रोड मैंसे 10,000 क्रोड का केपेक्स renewals में कर रही है company तो यह सारी चीज़ें शो कर रही है कि company कितनी strong खड़ी है second thing stock के PE के साब से बात करें तो 29 के price to earning पे valuation wise भी ज़्यादा महेंगा नहीं दिखता है और आने वाले समय में यह stock काफी अच्छा perform कर सकता है ऐसा analyst का मानना है दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दू यह stock charging stations को लेकर आप सभी को पता है lead कर रहा है market में EV इसको लेकर EV play भी माना जा रहा है और in fact है भी क्योंकि गाड़ी को भी बनाए चार्ज तो यही करेंगे अभी stock हर दूसरे दिन कभी न कभी आप सुनते हो कि किसी state के साथ MOU sign या फिर किसी company के साथ partnership recently company की बात करें तो JP Infra के residential में इनके मुंबई में जितने भी JP Infra के residential है वहां पे charging stations यह बनाएगी company यह दो-ती दिन पहले ही ख़बर आई थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी थी तो company आगे का outlook भी काफी positive लग रहा है तो long term का मुझे लगता है अगर आप 12 महिने का समय दे सकते हैं तो यह stock दो-बारा से आपको 280 तक के एक बार लेवल जरूर दिखाएगा 300-280 तक के easily तो वहां तक जा सकता है तो यह होगी मेरी वीडियो टाटा पावर के शेयर को लेकर hope आपको समझ में आयोगी thank you so much for watching this video have a great day guys